जो मांगोगे वही मिलेगा इस दिव्य उपाय से। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtotke चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से। इस जीवन में बहुत प्रकार के कष्ट हैं और इन कष्टों से निकलने के लिए आपको कई प्रकार के उपायों की आवश्यकता पड़ती है। जैसे आपको कहीं बहुत दूर जाना है तो आप गाड़ी का सहारा लेते हैं, तो यह उपाय ही तो है कि उस संकट को जो दूर तक जाना है, आपको पैदल जाना होता तो संकट के समान था, जबकि आप किसी भी साधन से जाते हैं तो वो आसान हो जाता है। यही तो उपाय है। आपको अंधेरे में चलना है, काम कठिन है, किंतु आप उजाला कर लें अपने साथ, एक टॉर्च ले लें, कोई उजाले के लिए वस्तु ले लें, फिर आप उस अंधेरे में आराम से चल पाते हैं क्योंकि अब दिखने लगा। तो ये उपाय ही तो है। इसी प्रकार जीवन में कुछ अनदेखे से कष्ट आ जाते हैं, कुछ अनदेखी परेशानियां आ जाती हैं जो दिखाई नहीं देती, अदृश्य होती हैं, लेकिन उनके कारण परेशानियां बहुत होती हैं। तो इस स्थिति में आपको आवश्यकता पड़ती है एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज़ की, भगवान के जुड़े हुए तंत्र की, उनके मंत्र की और आपके जीवन में एक गुरु की। तो उस स्थिति में अगर आप पहुंच चुके हो कि आपके सामने समस्या मुँह बाए खड़ी है और आपको उसे ठीक करना है, तो ज़रूर अब आप उपाय करें और पूरे मन से करें ताकि जल्द से जल्द आप इस समस्या से जो आप देख रहे हैं उससे बाहर आ सकें। अब हम बात करेंगे कि उपाय आपको क्या करना है, कैसे करना है, लेकिन उससे भी पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। फैमिली से जुड़िए, अगर आप जुड़ेंगे तभी तो लाभ होगा, क्योंकि जब आप जुड़ते हैं तो आप अपने आप ही बहुत करीब आ जाते हैं उपाय के सफल होने के लिए। आप नियमों से जुड़ जाते हैं, आप नियमों को समझने लगते हैं। अब हम उपाय बताते हैं। यह उपाय करने के लिए आपको पीपल के पेड़ के पास जाना होगा। यह उपाय इक्कीस बार किया जाना है। तो अगर आपने सोमवार के दिन आरंभ करना चाहा तो आपको इक्कीस सोमवार करना होगा। मंगलवार को करना चाहा तो इक्कीस मंगलवार करना होगा। इस तरह से कोई भी दिन आप अपनी सुविधा अनुसार चुन सकते हैं और उस चुने हुए दिन पर आपको ये उपाय करना होगा और उपाय को इक्कीस बार करना होगा, इक्कीस बार। तो उपाय में पीपल के पेड़ के पास जाइए, वहाँ पर पत्ता, एक पत्ता उठा लीजिए। पत्ता जो ज़मीन पे गिरा है वही उठाना है, तोड़ना नहीं है, लेकिन ध्यान रखें कि पत्ता बहुत सूखा ना हो। उस पत्ते को उठाइए, उसको अपने बाएं हाथ की हथेली पे रख लें और दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली को पत्ते के ऊपर चलाते हुए, बीच में जो ये नस रहती है पत्ते की, इसी नस पे अपनी उंगली को चलाते हुए किसी भी दिशा में चला सकते हैं, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, और अपने जीवन की समस्या को बोलिए कि हमें इस समस्या से निजात चाहिए, हमें इस समस्या से बाहर निकालें, हम पर कृपा करें। आप ये प्रार्थना करिए वहाँ। आपको ये इक्कीस बार करना। कोई भी समस्या हो सकती है, जीवन में प्यार नहीं है, जीवन में नौकरी नहीं है, जीवन में कष्ट ज़्यादा है, जीवन में सुख नहीं मिल रहा है, परिवार से कष्ट है, भाई बहनों से कष्ट है, पड़ोसियों से कष्ट है, बॉस से कष्ट है, पत्नी से कष्ट है, कहीं से भी किसी प्रकार का कष्ट है, हेल्थ से कोई आपको समस्या चल रही, हेल्थ रिलेटेड परेशानियां हैं कि स्वास्थ्य सुख नहीं मिल रहा, किसी भी प्रकार से बहुत थक गए, हार गए, नहीं हो रहा, तो आपको ये करना है इस उपाय को और ज़रूर इससे हो जाएगा। क्योंकि आपके पीपल में ना सभी देवी देवता हैं। आप पीपल की महिमा को कितना ही बताएं, आप वहाँ पहुँच कर आंख बंद कर लें, सभी देवी देवताओं को प्रणाम करते हुए अपनी मनोकामना बोल दें तो वो मनोकामना भी आपकी पूर्ण हो जाती है। लेकिन कई बार संकल्प बड़ा होता है तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और इसी उद्देश्य से आपको ये उपाय दिया जा रहा है जो कि इक्कीस बार करना पड़ेगा, क्योंकि उद्देश्य बड़ा है। आपको मकान बनवाना होगा, घर बनवाना होगा, गाड़ी लेनी होगी, कुछ भी नौकरी प्राप्त करनी है, शादी नहीं हो पा रही है, घर बसा बसाया है लेकिन चल नहीं पा रहा, तो ऐसी बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं जिसको ठीक करना है, तो उसके लिए थोड़ा समय लगेगा। तो आप उपाय करें तो समय आपका सही संदर्भ में प्रयोग भी हो जाएगा और समय के साथ ही आपका जो संकल्प है वो पूर्ण हो जाएगा। तो अब आप गए हैं और पत्ती पर उसकी जो मुख्य नस है पत्ती की, उसके ऊपर उंगली से, अपनी पहली वाली उंगली से दाहिने हाथ की, उसको सहलाते हुए अपनी प्रार्थना करते हैं। करने के बाद ऐसा आपको ये पत्ता छोड़ देना है, ज़मीन पर रखना नहीं है, ऐसे गिरा देना हाथ से, तो उड़ के कहीं भी जाए, आपका काम हो गया। आप वृक्ष देव को फिर से एक बार प्रणाम करें और वहाँ से चले आएँ चुपचाप। जब भी आप आएँ तो पीछे की तरफ नहीं देखना है और घर आने के बाद शक्कर, मिश्री, शहद या ऐसी ही कोई मीठी चीज़ जिसे आप खा सकते हैं उसे ज़रूर खा लीजिएगा घर आने के बाद। ये बहुत आवश्यक है। इसके बाद ही आप किसी दूसरे काम में लगें। और घर आने पर बहुत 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 कोशिश करिएगा कि किसी से बातचीत ना करें रास्ते में आते समय और घर पहुंचते ही। पहला काम आपको करना है कि कुछ मीठा खा लेना है, उसके बाद ही आपको कोई अन्य कार्य करना है। और इसके लिए पहले से ही मीठे का इंतज़ाम आप अपने घर पर करके जाइए कि आपको क्या खाना है, शहद खानी है कि मिश्री खानी है, जो भी आप कर सकें वो खा लीजिएगा। बस इस उपाय को इस प्रकार से पूर्ण करें और इसी दौरान आपकी जो भी मनोकामना पूर्ण हो जाए। भगवान आप पर कृपा करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।